हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आज के लेक्चर में। अगर आप कॉमर्शियल स्टडी आपने एज अ अपना मेजर सब्जेक्ट ले रखा है Class 10th ICSE board में, तो आपके लिए लेक्चर ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, because इस चैप्टर में हम लोग Chapter 15 जिसका नाम है striving for a better environment, इस टॉपिक को हम लोग कवर करने वाले हैं One shot में। तो ये वीडियो एंड तक देखना। और मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि चैप्टर फर्स्ट से लेकर के चैप्टर अभी आखिरी होने वाला है, यानी कि हम लोगों ने कॉमर्शियल स्टडी को One shot लेक्चर्स में पूरी तरीके से ख़त्म कर रहे हैं हम लोग। आज फाइनली हम लोग का ये लास्ट वीडियो होने वाला है इस सीरीज़ का। तो आप चैप्टर फर्स्ट से देख सकते हो अगर आपने फर्स्ट टाइम इस वीडियो को ओपन करा है तो, या फिर आप कंटिन्यूसली देखते हुए आ रहे हो तो यस, हाँ, अब हम लोग का ये चैप्टर प्रॉपरली बेसिकली ये पूरी सब्जेक्ट ही हम लोग का क्या हो जाएगा, ख़त्म होने वाला है रिवीजन करके। और आपको मुझसे पढ़ के अच्छा लगा तो ज़रूर पूरी सीरीज़ को अगर आपने फॉलो करा है तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay, play store, Google play store पे जब ऐप को डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे भी रेटिंग्स वगैरह हम लोग को आप दे सकते हो, सो डैट कि अदर स्टूडेंट भी को पता भी चल, मतलब दूसरे बच्चों को भी पता चल पाए कि यार उनको भी कुछ ना कुछ वैल्यू यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। ओके, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको भी कुछ ना कुछ यहाँ पे कुछ ना कुछ तो सीखने मिला होगा, कुछ तो एक्स्ट्रा वैल्यू आपको ज़रूर डिलीवर हुआ होगा, ठीक है ना, बिकॉज हम लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत करा है। आप देख सकते हो कि नोट्स में भी हम लोग अक्सर चेंजेस करते रहते हैं, देख सकते हो one of the latest notes है उसे मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो चीज़ें काफ़ी अपडेट होती रहती है, मेहनत कर रहे होते हैं, कमियाँ सब में होती है, बट उसको बोलते हैं ना सही करते हुए अपडेट करते हुए आगे बढ़ना, ये एक ऐसा चीज़ होता है जो कि हम लोग को हमेशा लाइफ में करना चाहिए, जो कि मैं भी कर रहा हूँ और मैं आपसे भी यही बोलूँगा। ओके, तो अगर आपको मुझसे पढ़ना अच्छा लगता है, अगर इतना दिन में तो आप समझ पाए होगे सर कि इनसे पढ़ के अच्छा लग रहा है या फिर नहीं लग रहा है, तो अगर लगता है अगर पढ़ के अगर कनेक्ट कर पाते हो मुझसे तो आप क्या कर सकते हो, Class 10th के लिए commercial studies application, class 9th के लिए भी अगर छोटे भाई बहन हो तो आप इन सारे कोर्स में इनरोल करवा सकते हो। बेटा ध्यान रखना, इन चारों कोर्स में से किसी एक कोर्स में अगर आप कभी भी इनरोलमेंट करवाते हो तो आपको hard copy of books free of cost आपके घर पे डिलीवर करवाए जाते हैं, वो भी कलरफुल फॉर्मेट में, ठीक है ना। इसी बुक को प्रॉपरली स्पायरल करा के आपको बेसिकली घर पे डिलीवर करवाया जाता है। और अगर आप Class 10 के स्टूडेंट हैं और 11 में प्रमोट हो रहे हो तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2024 से, या फिर ये बोलो हर साल बोलते हैं ना हम लोग फर्स्ट अप्रैल से अपना एक नया बैच लॉन्च करते हैं। पिछले साल भी हुआ था, इस साल भी होगा, अगले साल भी 2025 से होने वाला है नया बैच लॉन्च। तो इतना याद रखना बेटा कि आप क्लास 11th और 12th, चाहे कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चे हो या फिर आप साइंस के स्ट्रीम के बच्चे हो, जैसे लाइक मैं दिखा दूँ आपको साइंस में इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे हो, ओके, आप अगर पढ़ना चाहते हो हम लोगों से, बहुत अच्छी फैकल्टी है, आप हम कॉमर्स में पढ़ाते हो, साइंस की फैकल्टी भी बहुत अच्छी है मैम, तो आप उनसे पढ़ना चाहते हो तो उनके डेमो लेक्चर्स भी अवेलेबल है, आप उनको देख सकते हो। तो आप अपना क्या बोलते हैं इनरोलमेंट करवा सकते हो। बेटा देखो 15 मार्च तक हम लोग 20% का डिस्काउंट आपको दे रहे हैं, ठीक है ना। Analysis Orbis की तरफ से आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट दिया जा रहा है, जिसमें जैसे, जैसे ही आप कोर्स परचेस करते हो आपको 20% का तो डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा, plus hard copy of notes जो होते हैं आपके घर पे कलरफुल फॉर्मेट में घर पे डिलीवर करके दिया जाएगा, ठीक है ना। ये केवल 15 मार्च 2024 तक का ही ऑफ़र है और उसके बाद ये ऑफ़र को मतलब नहीं रहेगा आपके लिए अवेलेबल, तो इस बात को ध्यान देना। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ इसका फ़ायदा उठाइए और जल्द से जल्द अपना एनरोलमेंट का कंप्लीट करवाइए। और कभी भी लेटेस्ट से आप, आप हो सकता है नहीं कि ये मार्च अप्रैल में, फरवरी मार्च में मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, बट हो सकता है कभी अदर टाइम में भी अगर आप इसको देख रहे हो तो प्लीज़ हमारे प्लेटफॉर्म पे एक बार ज़रूर विजिट करें, देखें कि सर हमेशा हम लोग के पास ऑफ़र होता भी है और नहीं भी होता है ऑफ़र तो भाई आप क्लास परचेज़ करो, बिकॉज खुद पे इन्वेस्ट कर रहे हो। और परचेज़ करने से पहले आप इस व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे टीम आपको ज़रूर हेल्प करेगी, कोई ना कोई आपको बेटर डील ला करके देगी, राइट। आप ऐप में भी आपके पास ऑप्शन होता है चैट विथ अस का, तो बेसिकली चैट विथ अस में आप व्हाट्सएप पे रीडायरेक्ट हो जाती है वो टीम से, तो आप वहाँ पे भी जा करके अपनी बातों को रख सकते हो, ठीक है ना। तो ये इतनी सी बात थी इसके रिगार्डिंग। अब हम लोग लास्ट चैप्टर की शुरुआत करते हैं और फाइनली हम लोग का ये सीरीज़ ख़त्म होने वाला है, तो थोड़ी खुशी भी है और थोड़ी एक्साइटमेंट भी कि सर आप रेगुलर बैच में ज़रूर आए, मैं आपसे वहाँ ज़रूर मिलना चाहूँगा। और एक हाँ, रेगुलर बैचेस में जो डाउट सॉल्विंग वगैरह होती है वो मैं लाइव लेता हूँ, बट क्लासेस जो होगी कॉमर्शियल स्टडी एप्लीकेशंस की वो रिकॉर्डेड फॉर्म में होगी, राइट। तो वो रिकॉर्डेड में होगी, बट क्लास इलेवन ट्वेल्थ में अगर आप आते हो, चाहे वो साइंस से हो या कॉमर्स से हो या फिर आप नीट वगैरह में होते हो, तो उसमें प्रॉपरली लाइव क्लासेस होती है, ठीक है ना। रीज़न है class nine tenth application, commercial application, commercial studies वगैरह को ना दे पाने का लाइव क्लासेस में, वो है कि शाम के टाइम ही क्लासेस हो पाता है और शाम के टाइम में ऑफलाइन में भी देना लेना होता है, प्लस हम लोग को क्लास इलेवन ट्वेल्व भी लेना पड़ता है, तो डे मतलब वहाँ पर टाइम नहीं मिल पाता है, इसी वजह से हम लोग और रिकॉर्डेड देते हैं। बट रिकॉर्डेड में भी ऐसा नहीं है कि सर पुराना लेक्चर मिलता है, बेसिकली हम लोग अप्रैल फर्स्ट से बैच शुरू होगा तो हम अप्रैल फर्स्ट से रिकॉर्ड कर करके कर करके डालेंगे, ठीक है ना। तो आपको लेटेस्ट मिलने वाला है, प्लस आपको डाउट सॉल्विंग टेस्ट वगैरह तो प्रॉपर होगी ही, और मैं कनेक्टेड रहता हूँ थ्रू आउट द इंटायर जो भी एक साल का टाइम होता है उसके लिए, तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। ऑलराइट, फिर भी आपको लगता है तो आप व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, आखिरी चैप्टर है, उसके बाद से हम लोग इस सीरीज़ में तो नहीं मिलेंगे, बट हम मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ ना कुछ ज़रूर वैल्यू डिलीवर होगा, और अपने फीडबैक ज़रूर शेयर करना और वीडियो को लाइक करना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। ओके, स्टार्ट करते हैं। देखो Chapter 15 हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, striving for the better environment. Striving का मतलब होता है खोज करना, किसी चीज़ का खोज करना, तलाश करना, बोलते हैं ना एकदम एक्साइट, मतलब एकदम बेसब्री से खला तलाश करना, बेसिकली इसको बोलते हैं striving for the better environment. आज के समय में देखो Environment से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है ना बहुत बड़ी हो चुकी है, न जाने कितने पॉल्यूशंस हो चुके हैं, नदियाँ ख़राब हो रही हैं, मतलब हर एक चीज़ में इम्प्योरिटीज़ आ गई है, कहीं ना कहीं Environment इससे बहुत बुरी तरीके से हैम्पर हो गया है। इसी वजह से कहीं ना कहीं कॉमर्स में हम लोग पढ़ते हैं बिजनेस को आगे बढ़ाना, इकोनॉमी को चलाना, तो ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है, ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि हम लोग क्या करें, बेटर Environment बनाने के तरफ काम करें, ठीक है ना। ऐसा कोशिश करें कि हम लोग एक अच्छा Environment निकाल पाएँ।
ओके, जो नेचर को हम लोग नुकसान पहुंचा रहे हैं उसको ना पहुंचाए, कम से कम पहुंचाएं, ठीक है ना। तो ये बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम लोगों ने ऐसा नहीं किया तो एक समय ऐसा आएगा जो हम लोग का जीवन, इतनी सारी कॉमर्स, कितने सारे एम्पायर, इतने बिजनेस, इतना इतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर कोई काम का नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी होता है। चलिए हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पहले इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ते हैं। We all live in the environment, हम सब Environment में रहते हैं, but the state of the natural environment in our the countries matter of the grave concern, ठीक है ना। लेकिन जो हमारे देश में जो बोल सकते हो जो Environment है बेसिकली ना, वो बहुत बड़ा चिंता का विषय बन चुका है, जो ख़राब हो रही है, ठीक है ना। वेरियस टाइप ऑफ पॉल्यूशन, अनेकों प्रकार के pollution, over use and wasteful use of the resources by the people have caused the degradation of the environment. कई चीज़ों को देखो कि बहुत प्रकार के कहते हैं pollution, air pollution, sound pollution, ठीक है ना, वाटर पॉल्यूशन आ चुके हैं। किसी चीज़ का ओवर यूज़ हम लोग करते रहे जो कि नहीं करना चाहिए। कई बार हम लोग वेस्टफुल तरीके से चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे पानी का वेस्ट बहुत ज़्यादा करते हैं, पेड़ों को काट देते हैं, नया पेड़ नहीं लगाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये सब दिक्कतें तो देती हैं ना। और आज के समय में देखने को मिलता है कि हमारी जो Environment है वो बहुत ही ज़्यादा डिग्रेड हो गई है। डिग्रेड का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा दूषित हो गई है। Okay, human being and other living creatures can never be the healthy. Human being हो या फिर कोई भी अदर लिविंग क्रिएचर जो है कभी भी हेल्दी नहीं हो सकते और हैप्पी नहीं हो सकते बिना कंजर्वेशन के और रिस्टोरेशन के नेचुरल रिसोर्सेज के। अगर नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास अच्छी नहीं रही तो हमारा भी जीवन संभव नहीं है। और ऐसा करके ना ही केवल हम लोग अपने जीवन को संकट में डाल रहे हैं, बल्कि अनेकों जीव जंतु, पूरी और बोलते हैं ना धरती को ही हम लोग कहीं ना कहीं, पूरी पृथ्वी को कहीं ना कहीं हम लोग एक बोलते हैं ना खतरे की ओर लेके जा रहे हैं। आगे बात करते हैं, conservation is the plan management. Conservation जो होता है एक प्लान मैनेजमेंट होता है एक सराउंडिंग का, और ये प्रिवेंट करता है इट्स एक्सप्लॉयटेशन और डिस्ट्रक्शन को, ठीक है ना। It is a wise management, कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज़्यादा वाइज मैनेजमेंट है। ये इंक्लूड करता है preservation, maintenance, sustainable utilization of the natural resources. कहीं ना कहीं नेचुरल रिसोर्सेज का एक सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन को क्या करता है, ये इंश्योर करता है। आगे बात करते हैं, रिस्टोरेशन मीन्स रिक्रिएशन। किसी चीज़ को रिस्टोरेशन का मतलब होता है उसको रिक्रिएट करना, मतलब कोई भी चीज़ बहुत ख़राब हो गई उसको वापस एक अच्छे रूप रंग में लाना, ओके, एंड इन्हेंस करना नेचुरल रिसोर्सेज को। It is the process of developing the natural resources that have been deplete and destroyed. ये एक प्रोसेस होता है कि नेचुरल रिसोर्सेज को हम लोग वापस से रिवाइव कर पाएँ जो कि बहुत पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुकी है। एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं, use of Use of energy saving electric appliances. कहीं ना कहीं देखो जो भी हम लोग electric saving electric appliances basically जो यूज़ करते हैं ना, वो भी इसमें हेल्प करते हैं आपको, जिससे क्या होता है leads to conversion of the energy resources, जिससे क्या होता है कि आप कम से कम एनर्जी को कंज्यूम करते हो। अब देखो इंडिया में आपको पता है 90% जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है ना, वो वाटर वगैरह से नहीं होती, बेसिकली हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर से नहीं होती, बल्कि क्या होता है वो कोल से होता है, कोल से होता है या फिर हाइड्रो पावर से भी होता है, तो वहाँ पे एक्वेटिक जो लाइफ होती है पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। ओके, कोल से होता है तो कोल से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, फॉसिल फ्यूल होता है, उसको जलाते हैं तो हमारे पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन होती है। तो कहीं ना कहीं अगर हम लोग इस पावर को बहुत ही, देखो इलेक्ट्रिसिटी के बिना तो कुछ नहीं हो पाएगा, तो हमें तो कंज्यूम करना ही है, मगर कैसा हो कि इस पावर को हम लोग बहुत कम से कम यूज़ कर पाएँ और कम से कम यूज़ में ही अपना काम को चलाए, जिससे क्या होगा पॉल्यूशन एटलीस्ट कम तो होगा। हाँ, हाई-, जो हाइड्रो पावर से जो एक्वेटिक लाइफ बर्बाद हो रही है वो एटलीस्ट कम से कम हो पाए, तो ये बहुत ज़रूरी होता है। इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे क्या बोल रहा है, कह रहा है। आगे बात करते हैं हम लोग, on the other hand planting a new tree in the place of trees that are the uprooted और cut build a highway lead to the restoration of tree. कहीं ना कहीं ये भी देखना होगा कि जो पेड़, highway, buildings, sorry buildings, highway वगैरह बनाने के लिए आप लोग पेड़ को कट करते हैं तो उसके बाद उस उतने पेड़ों को लगाया भी जाए, ऐसा ना हो कि केवल पेड़ को काट दे और हो जाए, तो ये भी गलत तरीका है और कहीं ना कहीं इससे भी हम लोगों को दिक्कत होगी और कहीं ना कहीं जो Environment में जो प्रदूषण है वो हो रहा है। आगे बात करते हैं, both conversion and restoration of natural resources और इकोलॉजी कैन नॉट बी पॉसिबल. ठीक है ना, कन्वर्जन और रिस्टोरेशन ऑफ नेचुरल और इकोलॉजी पॉसिबल नहीं है बिना पब्लिक के अवेयरनेस के। जब तक हम लोग जागरूक नहीं होंगे, जब तक हम लोग को खुद की जिम्मेदारियों का एहसास नहीं होगा, तब तक हम लोग अपने नेचर को नहीं बता, बचा सकते। ओके, आगे बात करते हैं community participation and public awareness. ध्यान देना, पीपल will conserve और restore the natural resources only when they are sensitive. देखो इंसान कब नेचुरल रिसोर्सेज को बचाता है, जब वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है टू द Environment के प्रति, ठीक है ना। वो रियलाइज़ अगर कर ले कि इंपॉर्टेंस ऑफ इकोलॉजिकल बैलेंस का इंपॉर्टेंस क्या होता है, इन्वायरमेंटल सेंसिटिविटी को समझ पाए, ठीक है, तभी ये चीज़ को हो पाता है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बहुत ही हाई लेवल पे पब्लिक अवेयरनेस चलानी पड़ेगी, लोगों को जागरूक करना पड़ेगा। And the public must learn to act as a watch dog. लोग समझ जाए कि हमें वॉच डॉग की तरह रहना है, जैसे वॉच डॉग का काम क्या होता है, किसी चीज़ को पहली नज़र रखना और उसको तुरंत प्रोटेक्ट करना किसी प्रकार का डिस्ट्रक्शन और डिस्टोरेशन से, ठीक है ना। तो वैसे ही हम लोग को भी एकदम बोलते हैं ना कान खड़े करके रखने हैं इस डॉगी भैया की तरह, जैसे क्या, जैसे कोई Environment को कोई पॉल्यूशन कोई प्रोवाइड कराए, कोई भी डिस्ट्रक्शन हो, तुरंत हम लोग क्या करें, Environment को सब प्रोटेक्ट करें।
राइट। आगे बात करते हैं वेल इन्फॉर्म्ड सिटीजन, जो एक वेल इन्फॉर्म्ड जागरूक नागरिक होता है या फिर इन्वायरमेंटलिस्ट होता है, उसका एक ड्यूटी होता है कि वो इनिशिएटिव ले और मेकिंग कॉमन मैन अवेयर, जो एक आम इंसान है उसको अवेयर करे और उसको बताए कि कैसे इकोलॉजिकल रिस्टोरेशन और कंजर्वेशन किया जा सकता है और क्यों ये ज़रूरी है। Most of the local people in the village, जो गाँव में ना, सामान्य नागरिक होते हैं या फिर इंडिजिनियस ट्राइब्स होते हैं, possess the intimate knowledge of natural and wild life. ये लोग के पास बहुत ही अच्छा नॉलेज होता है नेचुरल नेचर और वाइल्ड लाइफ का। Tradition taboos tab sorry tradition taboos and religious belief deeply rooted in the native people. इनके अंदर कहीं ना कहीं उस उन लोगों का, उन पर्टिकुलर नेटिव लोगों का, उनका कहीं ना कहीं उससे आस्था जुड़ा होता है। Has been effect the instrument of converging nature and wild life since time immemorial. इसी वजह से ये क्या कहते हैं, कंजर्व करके रखते हैं वो नेचर को, उस वाइल्ड लाइफ को मानते, उसी की पूजा करते हैं। एक मूवी देखा होगा आपने कांतारा, ठीक है, कांतारा शायद मैं हिंदी में सही तरीके से नहीं लिख पा रहा हूँ, बट कांतारा एक मूवी थी, उसमें देखोगे नेचर का ही पूजा किया जाता है। उसमें तो देवा जो होते हैं बेसिकली उन नेचर में ही होते हैं, उनको एक्चुअली पीक होता है, जंगली सुअर बेसिकली होता है जिसको हम बारह अवतार कहते हैं, बारह होते हैं ना, उन्हीं का अवतार माना जाता है। माना जाता है कि जब अर्थ जब आ, शायद डिस्ट्रक्ट हो रहा था, कोई जानवर मतलब कोई राक्षस उनको ख़त्म करने वाला था पूरी पृथ्वी को, तो भगवान विष्णु ने बारह अवतार लेकर बेसिकली उन्होंने अपने जो दांत होता है बेसिकली देखोगे ना जंगली पिग जो होते हैं उनके दांत पे उनको पूरे अर्थ को संभाला था और बचाया था, धरती की रक्षा की थी। तो कहीं ना कहीं उनकी एक डीप बिलीव होती है और उनमें भी पूजते हैं उनको, तो कहीं ना कहीं इनके पास ये क्या करते हैं उसको कंजर्व करके रखते हैं, ठीक है। तो वैसा ही कहीं ना कहीं कोई ना कोई कारण हो जिसका जो भी बिलीव है, मुद्दा ये है कि हमारा Environment सेफ होना चाहिए, नहीं तो सच्चाई यही है कि भाई साहब अगर Environment सेफ नहीं रहेगा तो हमारा जीवन भी संभव नहीं है। आगे बात करते हैं ancient tradition protect the several plant such as a peepal, banyan. देखोगे हमारा जो पुराना तौर तरीका है ना, मंदिर में देखोगे कभी भी पीपल का हम लोग प्लांट लगा के रखते हैं, बनियान का ट्री लगा के रखते हैं, as well as the birds, monkey, snake, animal, इन सबको हम लोग प्रिजर्व करते हैं। In fact some people worship some tree, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो ट्रीज़ को पूजा करते हैं, कुछ बर्ड्स का पूजा करते हैं, कुछ एनिमल्स का पूजा करते हैं, ठीक है ना। Milk is offer to the snake, देखोगे सांपों को दूध पिलाया जाता है, ब्रेड रोटी खिलाया जाता है काऊ को, डॉग को बनानास वगैरह दिया जाता है, ओके सॉरी दूध वगैरह पिलाया जाता है काऊ को, बेसिकली रोटी खिलाते हैं, कुत्ते को भी खिलाते हैं हम लोग, गाय को भी खिलाते हैं, ओके, बनाना दिया जाता है मंकीज़ को, और भी पिजन वगैरह को भी कुछ ग्रेन्स वगैरह हम लोग खिलाते हैं। Flower are feeded to the ants को and as a matter of religion rituals, ये माना जाता है कि ये खिलाने से पुण्य होता है। आप भी कभी गौशाला वगैरह में जाके खिलाते हो तो कहीं ना कहीं हमारा ट्रेडिशन होता है जिसमें हम लोग चीज़ों को प्रोटेक्ट करते हैं। आपको पता होगा पीपल का पेड़, बनियान का ट्री जो होता है ना, बरगद का पेड़ जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग, ये बहुत ही हैवी अमाउंट में ऑक्सीजन छोड़ते हैं। और ये हमारा धर्म कह सकते हो कि सनातन धर्म इतना ज़्यादा साइंटिफिक हमेशा से रहा है कि हमें पता तो नहीं था कि एक्चुअली रिचुअल के तौर पर सिखाया गया, क्योंकि देखो एक माइंडसेट होता है। जब छोटे थे मैं भी, जब मैं भी छोटा था तो मुझे दूध पसंद नहीं था। मेरे साथ ऐसा हुआ था, हो सकता है आपको पसंद हो, बट मेरे साथ ऐसा था कि मैं दूध नहीं पसंद करता था पीना। तो मम्मी मुझे क्या करती थी, हॉर्लिक्स मिला करके देती थी, या फिर कुछ भी ऐसा बूस्ट आता था, कभी कुछ कुछ आता था, वो चॉकलेट सिरप हो गया मिला के देती थी, डन मैं पीता था। इससे क्या होता है कि वैसे इंसान है, उसको बोल दोगे ना कि नेचर को प्रिजर्व करना वगैरह वगैरह तो अच्छा लगेगा उनको, दो मिनट सुनेंगे अच्छा अच्छा ठीक है, उसके बाद फिर वो फॉलो नहीं करेंगे। लेकिन उनको बोल दोगे भगवान है, रिचुअल्स है, तो वो इसके चक्कर में डर से फॉलो करेंगे भगवान के। तो कई रिचुअल्स ऐसे बनाए गए हैं स्ट्रिक्टली जिसका लॉजिक देने से बेटर है कि भाई तू डर के मारे फॉलो कर, मंदिर शुद्ध होता है, पीपल का पेड़ इतना ऑक्सीजन रिलीज़ करता है, बनियान का पेड़ इतना ऑक्सीजन रिलीज़ करता है कि कोई और पेड़ कर ही नहीं सकता। और कौवे को हम लोग इसलिए बचा के रखते हैं कि कौवे के बीट से ही पीपल और बनियान का पेड़ उगता है। अगर कौवा अगर ना हो दुनिया में ना, बोलते हैं लोग कौवा काएँ काएँ करता है, इसके अलावा कोई उसका यूज़ नहीं होता है। उनके बीट के बिना पीपल और बनियान का पेड़ उग ही नहीं सकता, इसका कोई पर्टिकुलर बीज ही नहीं आता है। मंकी हो गए, स्नेक्स हो गए, सबका कहीं ना कहीं यूज़ है। और भाई वो भी नेचर के क्रिएशन है। सबसे बड़ी बात तो ये वो नेचर के क्रिएशन है। आपका कोई हक नहीं है कि आप किसी नेचर के क्रिएशन को बर्बाद करें। आपने पोलिनेशन के बारे में पढ़ा होगा बायोलॉजी में, अगर नहीं पढ़ा है क्योंकि कॉमर्शियल स्टडी ले रखे हो तो नाइन टेंथ में I won't suggest any student की भाई कॉमर्शियल स्टडीज़ लो, बिकॉज आप साइंस से वंचित रह जाते हो, ठीक है। खास करके तब जब ICSE के बच्चे हो ना, तो आपके पास अपॉर्चुनिटी होता है कि आप साइंस लेते हुए कॉमर्शियल एप्लीकेशन को पढ़, साइंस हमेशा पढ़ना चाहिए बिकॉज उसमें ये चीज़ों को आप समझते हो कैसे चीज़ें काम कर रही हैं और एक्चुअली में आपको इस सब चीज़ का कद्र होता है। बट कोई बात नहीं, कॉमर्शियल स्टडीज़ में थोड़ा तो ग्लिम्स है जो है इसके बारे में जो मैं आपको बताना चाहूँगा। जो छोटे मोटे पिजन्स होते हैं, बंदर होते हैं, काउज होते हैं, ये सब क्या करते हैं, एज अ पॉलिनेशन में भी काम आते हैं। अब एक प्लांट के पास गए खाएँ, ठीक है, उसकी बीज को अपने ढोए, जैसे एंट है, एक पेड़ से छोटी छोटी बीज कुछ कुछ कण लेके गए दूसरे पेड़ पेड़ की तरफ। अब उससे क्या हो जाता है, ये क्रॉस कर लेते हैं सो डैट कि और नए बीज उगते हैं। अब एक चूहा है, मान लो कि बीज लेकर के क्या मिट्टी के अंदर छोड़ दिया, अब वो खाए ना खाए लेकिन वो बीज अंदर मिट्टी में रह गया, वो धीरे धीरे फिर क्या बन जाएगा, फ्लावर बन जाएगा, अब पेड़ बन जाएगा। तो ऐसे कर कर के धीरे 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 कर कर के कर कर के फिर प्लांट्स उगते हैं और ये हमारे लिए ज़रूरी है। समझ में आया? तो हर एक चीज़ का एक रूल होता है। तो हमें क्या करना है, कुछ भी हो, हम लोग तो पढ़ रहे हैं ना, एक माइंडसेट हमेशा रखना कि हमें अपने Environment को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना। अगर नहीं करेंगे, और उसकी शुरुआत ऐसा नहीं है कि आप निकल पड़े रोड में एकदम पेड़ ही लगा रहे हो एकदम निकल के, नहीं, आप छोटी छोटी कोशिश करके बोलते हैं ना। आपको पता है जब रामायण का एक सबसे अच्छा एक इंसिडेंट है, जब भगवान श्री राम ना, क्या हुआ था कि जब ये देखो जैसे कि ये लंका था, ओके, ये लंका था और ये भारत था। ओके, हमारा देश भारत। जब ये ना इतना बड़ा समुद्र था, इसके सामने से एक ब्रिज बना रहे थे जिसको राम सेतु कहा जाता है ना, ये ब्रिज बन रहा था ना, तो छोटी गिलहरी थी ना, वो भी छोटे छोटे कण, कण को डाल रही थी इसमें। अब सोचो बड़े बड़े वहाँ पे लोग थे, वो बड़े बड़े पत्थर को डाल रहे थे, एटलीस्ट बंदर थे बड़े बड़े पत्थर को डाल रहे थे, लेकिन उन जो गिलहरी थी ना वो भी छोटे छोटे कण डाल रही थी। उनके पास कैपेसिटी कितनी होती है, छोटी सी तो गिलहरी होती है, बट उन्होंने भी कोशिश करी उस ब्रिज को बनाने में, और कहीं ना कहीं अगर उनका साथ था ना और लोग एक साथ थे तभी ब्रिज वो बन भी पाया। इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप निकल करके बाहर पेड़ ही लगाओ, पूरा इन्वायरमेंटल का पूरा बोलते हैं ना टेकरा अपने सर पे ले लो, नहीं, शुरुआत खुद से करो। थोड़ी थोड़ी भी कंट्रीब्यूशन हम लोग करेंगे ना तो बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालेगा, राइट। और तब तक बोलते हैं ना एक स्टेज पे पहुंच जाए कि ये बोलना पड़े कि भाई अब हम लोग बहुत लेट कर चुके हैं, अब इंसानियत का हम बोलते हैं ना हम लोग का वजूद ही खत्म होने लगे, उससे बेटर है कि बोलते हैं ना समय रहते जाग जाओ, तो वो वाला सिनेरियो रखना होगा। आगे बात करते हैं टिप्स टू कंजर्व वाटर। क्या ऐसा देखो वाटर बहुत ज़रूरी है, फ्रेश वाटर आपको पता होगा ना हमारे धरती पे लगभग आप कह सकते हो सर सेवेंटी फाइव परसेंट वाटर है, ओके, और ट्वेंटी फाइव परसेंट लैंड है जिसमें पहाड़ है, डेजर्ट है, सारे चीज़ आते हैं। अभी पचहत्तर परसेंट में ना केवल शायद जीरो पॉइंट वन परसेंट जो आपका है ना ये पीने लायक पानी है जिसको हम लोग फ्रेश वाटर कहते हैं, ये भी कम हो रहा है। इसको प्रोटेक्ट रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी सारे तो सॉल्ट है, मतलब सॉल्टी वाटर है जिसको हम लोग खारा पानी बोलते हैं, जो पिया ही नहीं जा सकता, ओके। तो ये प्रोटेक्ट कैसे रहेगा इसको समझते हैं। आइए, बोला है use only that much water you need, जितना आपको पानी की ज़रूरत है उतना ही पानी को इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा पानी मत इस्तेमाल कीजिए। Form a group of water conscious people, एक ग्रुप बनाइए जो पानी को लेके लोग सशक्त है वैसे लोगों का ग्रुप बनाया जाए और इनकरेज किया जाए अपने दोस्तों को और नेबर को, रिलेटिव को कि भाई साहब इस ग्रुप के पार्ट बनिए और लोगों को भी अवेयर कराइए कि हमें पानी को बचाना है। तीसरा है प्रमोट करो water conservation in community newsletter through लोगों को, जिससे लोगों के अंदर जागरूकता है। इनकरेज करो अपने फैमिली को कि भाई to keep looking for a new ways to conserve water, और हमेशा कोशिश करो कि नया नया बोलते हैं ना रास्ता ढूंढा जाए जिससे हम लोग क्या कर पाएँ, पानी को बचा पाए और अराउंड योर होम, ठीक है ना। आगे बात करता है make sure that pipes in your house, कहते हैं make sure that pipes in your house leak free. आपके घर में जो पाइप्स वगैरह होते हैं उसमें लीकेज वगैरह ना हो जिससे पानी गिर रहा हो, बर्बाद हो रहा है, क्योंकि बूंद बूंद करके ना जाने कितने पानी वेस्ट हो जाते हैं ना, हमें और आपको एहसास तक नहीं होता है। आगे आता है do not leave the tap running, कभी भी नल को खुला मत छोड़िए, ठीक है ना। वाइल द शेविंग, ब्रशिंग, कई लोग होते हैं ना ब्रश कर रहे होते तब तक वो पानी गिर रहा होता है, उसमें से नल चालू कर देंगे बेसिन का, वो पानी गिर रहा होता है, तो वो ऐसा ना करें, अच्छा नहीं होता है। आगे बात करते हैं, ये देखो टिप्स टू टिप्स लिख दिया है, टी आई पी एस है ना, ठीक है ना, आई है हटा दो, गलत हो गया स्पेलिंग।
Okay, tips to conserve forest, forest को कंजर्व करने का क्या क्या टिप्स हो सकता है सर? देखिए यहाँ पे क्या है, क्या बोल रहा है, stop conservation of the forest land into the farm land and agriculture land and industrial area. मतलब कि बोला कि जो फॉरेस्ट का जो लैंड होता है उसको फार्म लैंड, एग्रीकल्चर लैंड और इंडस्ट्रियल एरिया में बदलना बंद करो। अब आप सोच सकते हो सर खेती करना क्या बुरा होता है, खेती जब हम लोग करते हैं तो कहीं ना कहीं हम लोग वो वहाँ पे भी तो प्लांट ही उगाते हैं। तो जी नहीं, जो हम लोग वो उगाते हैं वो अनाज होता है, ठीक है ना, अनाज के छोटे छोटे पौधे होते हैं, उनसे ऑक्सीजन नहीं आता। जो फॉरेस्ट होता है ना वो काम नहीं करते हैं वो, ठीक है ना, तो वो कुछ दिन के लिए दो महीने तीन महीने का फसल होता है, फिर उसे कट कर लेते हैं, तो वो आप एक तरीके से प्रदूषण कहते हो। कई जगह तो पराली जलाई जाती है हमारे देश में, उससे तो इतना ज़्यादा प्रदूषण होता है कि पूछो मत। तो ये भी उससे बेटर है कि भाई जो फॉरेस्ट लैंड है ना उसका यूज़ मत कीजिए, जहाँ पे आप रह रहे हो वहीं पे आप एडजस्ट कर लो, ठीक है, दो बिल्डिंगें कम बन जाएगी, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, बट फॉरेस्ट को कंजर्व रखना बहुत ज़रूरी है। ओके, आगे बात करते हैं, poor and forest dependent community should be, poor and forest dependent community should be use the rich forest resources, ठीक है ना। ओके, यहाँ पे जो पुअर और फॉरेस्ट जो डिपेंडेंट कम्युनिटी है should use the rich forest resources, उनको यूज़ करना चाहिए। Okay, involve local people in the conservation of forest, जो लोकल पीपल है उनको यूज़ मतलब इन्वॉल्व कर लेना चाहिए जिससे फॉरेस्ट को बचाया जा सके। अप्लाई करना चाहिए सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम को, ठीक है ना। आपको क्या करना चाहिए, सस्टेनेबल मैनेज प्रो, मैनेजमेंट प्रोग्राम को क्या बोलते हैं अप्लाई करना चाहिए। और be league ban illegal poaching and hunting, जो जानवरों को गलत तरीके से मारा जाता है, उनकी शिकार की जाती है, उनकी तस्करी की जाती है, उसको बैन किया जाना चाहिए। और make and enforce rule and regulation for the forest forest conservations, और ऐसा कानून लाया जाना चाहिए जिससे हम लोग क्या कर सके, अपने फॉरेस्ट को कंजर्व कर सके। ओके, आगे बात करते हैं हम लोग tips to conserve ocean resources. देखो ओशियन के रिसोर्सेज, जो ओशियन समुद्र में जो रिसोर्सेज होते हैं उसको कैसे कंजर्व कर सकते हैं हम लोग, तो रिड्यूस करके प्लास्टिक का यूज़, प्लास्टिक का कम से कम, कम इस्तेमाल करें, जिससे जो समुद्र में पानी वगैरह में जो प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह बह रहे होते हैं उसको कंट्रोल किया जा सके। सस्टेनेबल फिशिंग प्रैक्टिसेस कीजिए, ऐसा ना हो कि बहुत ही ज़्यादा फिशिंग कर ले रहे हो आप, जैसे उस एरिया की पूरी एक्वेटिक लाइफ ही ख़त्म हो जा रही है, तो वो मत कीजिए। प्रॉपर वेस्ट डिस्पोजल कीजिए, dispose of waste properly, recycle the material, जो मटेरियल्स होते हैं अच्छे तरीके से रिसाइकल किया जाए, ठीक है ना। ऐसा ना हो कि केवल बीच वगैरह पे फेंक दिया जाए, अल्टीमेटली जाके वो समुद्र को प्रदूषित करे। सपोर्ट करना होगा हमें मरीन प्रोटेक्शन एरियाज़ को, ठीक है, मरीन प्रोटेक्टेड एरिया जो होते हैं उसको सपोर्ट कीजिए। ओके, एडवोकेट करो establishment and protection of the marine protected area, safeguard the critical habitats and marine species. जो भी तुम्हारे समुद्र में ऐसे जीव जंतु हैं जो कि उनकी आबादी बहुत कम है, उनको प्रोटेक्ट कीजिए। एजुकेट करो अदर्स को, जिससे अवेयरनेस बहुत अच्छा से फैल पाए।
आगे बात करते हैं tips for conservation of wild life. Wild life को कैसे बता सक बचा सकते हैं हम लोग? तो प्रोटेक्ट करके हैबिटेट को, जो कम जिनकी आबादी है, ओके, हैबिटेट जो जहाँ पे एनिमल रह रहे हैं उनको बिना डिस्टर्ब किए प्रिजर्व करो, रिस्टोर करो natural habitat such as forest को, वेटलैंड्स को, ग्रासलैंड को, आप प्रोवाइड करो essential resources and shelter for the wild life. और वाइल्ड लाइफ को डिस्टर्ब भी मत करो, एक ये भी रीज़न होता है। जंगल के बीच में से रोड निकाल दोगे, पे पे गाड़ी बजाओगे तो जंगल के जो एनिमल होते हैं वो परेशान हो जाते हैं। तो ये सब तरीके भी होते हैं। तो वाइल्ड लाइफ को डिस्टर्ब मत कीजिए, जहाँ पे है उसको रहने दीजिए, उससे दूर रहिए, कहीं ना कहीं वो आपके लिए वहीं रह के आपको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है ना। आगे बात करते हैं कॉम्बैट कॉम्बैट द पोचिंग, जो गलत तरीके से इलीगल हंटिंग होती है, ट्रैफिकिंग होती है, उनको रोका जाए। प्रमोट करो sustainable tourism, advocate for the responsible and sustainable tourism practice that minimise the disturbance in the wild life, ठीक है। लोग घूमने के नाम पे, सफारी के नाम पे जो आतंक मचाते हैं जाके, इसको रोका जाए या फिर ना के बराबर किया जाए। ओके, आगे आता है reduce human wild life conflict. जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है उसको कम किया जाए। इसका एक ही तरीका है कि वाइल्ड लाइफ को बिल्कुल अलग कर दो। जहाँ पे कोई बोलते हैं ना जंगल वगैरह, वहाँ पे इंसानों का जाना रोक दिया जाए, ना इंसान जाएंगे ना किसी प्रकार का वहाँ पे क्या होगा आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा। आगे बात करते हैं educate other and raise awareness, जाहिर सी बात है एक तो होना ही है। अब देखो पब्लिक अवेयरनेस इन द कहते हैं अबेटमेंट ऑफ द पॉल्यूशन, ध्यान देना, educate the campaign, education campaign चलाना पड़ेगा, लोगों को अवेयर करना पड़ेगा, ठीक है ना, जो काउजेस, इफेक्ट और कॉन्सिक्वेंसेस जो हो रही है पॉल्यूशन के बारे में इससे बताना पड़ेगा, जो हम जो हमारे हेल्थ पे, एक इकोसिस्टम पे और हमारे Environment पे जो इम्पैक्ट डाल रहा है उसके रिगार्डिंग उन्हें समझाना होगा। प्रमोट करना पड़ेगा सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को, कम्युनिटी को इंगेज करना पड़ेगा और एडवोकेट करना पड़ेगा पॉलिसी चेंजेस, लोगों को बताना पड़ेगा भाई इस तरीके से काम नहीं होगा, हर वो चेंजेस को लाना पड़ेगा, रूल्स बनाने पड़ेंगे जिससे चीज़ों को हम लोग प्रिजर्व कर सकें, और कोलैबोरेट करना पड़ेगा बहुत सारे स्टेक होल्डर्स के थ्रू, जैसे कि तुम्हारे गवर्नमेंट एजेंसीज हो गए, एन जी ओस हो गए, ठीक है ना, एकेडमिक्स हो गए, बिजनेसेस हो गए, सबको साथ में आकर के पहल करनी पड़ेगी। अब देखो some example of public awareness, ऐसा नहीं है कि आज तक कोई पब्लिक अवेयरनेस नहीं हुआ है, अवेयरनेस तो हमेशा फैलाए जाते हैं, हमेशा कोई ना कोई नया नया मूवमेंट चलाते हैं, लेकिन फ़ायदा उसका ना के बराबर होता है, ठीक है, तो ये ऐसा है। ओके, अभी इस 2023 की बात है, यूएई में ना एक सस्टेनेबल यूनाइटेड नेशन का एक बहुत बड़ा क्या बोलते हैं, अरे एक मीटिंग हुई थी, ठीक है ना, Sustainable development को लेकर के, बेसिकली इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन को लेकर के। यूएई जो दुबई वगैरह नाम सुना होगा, अबू धाबी दुबई, जिस कंट्री का नाम है यूएई, यूनाइटेड अरब इमारेट्स, ठीक है ना, तो वो कंट्री वहाँ पे लोगों को बुला के जब लोग इकट्ठा हुए मीटिंग में, तो मीटिंग में इकट्ठा करके बताए वहाँ पे क्या बात कर रही है कि भाई तेल हम मुझसे खरीद लो, वहाँ पे तेल की डीलिंग चल रही है। तो इस तरीके का इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन चल रहा है वहाँ पे, ठीक है। तो बाद में न्यूज़ में आया था, तो बाद में सभी देशों ने खारिज कर दिया कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, बट ऐसा ही हुआ था। तो इस तरीके का हरकतें होती रहती हैं, तो कहीं ना कहीं कोई खास बेनिफिट हो नहीं पाता है, क्योंकि यूएई जैसी कंट्री हमेशा ये सोचेगी कि हमारा तेल बिकता रहे, तेल बिकना खत्म हो जाएगा तो मिडिल ईस्ट के सारी कंट्री भीख मांगने लगेंगी।
जो को सो कॉल्ड कतर, अब कहते हैं यूएई, सऊदी अरेबिया, इतने बड़े बड़े जो कंट्री खुद को बोलते हैं ना कि इतने अमीर है, वो बस तेल और फॉसिल फ्यूल के कारण ही है। रशिया हो गया, ठीक है ना, यूरोपियन कंट्रीज़ में जाते हो, रशिया हो गया, अमेरिका हो गया, ये सब ऑयल रिच कंट्रीज़ हैं। ओके, इनको पता है कि भाई इन्हें बेचना है और इसके लिए वो Environment का फिक्र नहीं करते, ठीक है ना। हाँ, दूसरे को संदेश जरूर देते फिरते हैं, ओके, इनका काम वही है। ओके, अब देखो पब्लिक एग्जाम्पल ले लेते हैं थोड़े पब्लिक अवेयरनेस का। एक आता है चिपको आंदोलन, जिसके बारे में एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, पढ़ के जाना, ध्यान देना क्या लिखा है, पढ़ो। The Chipko movement also known as the Chipko आंदोलन बोला जाता है, was a non violent environment movement है, ठीक है, एनवायरमेंटल मूवमेंट है नॉन वायलेंट का, that originate from the state of Uttarakhand से चालू हुआ था फॉर्मली, जो कि उत्तरा उत्तर प्रदेश का पार्ट था इंडिया में, नाइनटीन सेवेंटीज़ का टाइम का बात है। The term Chipko means a hug, ठीक है ना, गले मिलना या फिर गले मिलना को बेसिकली चिपको कहते हैं ना, चिपक जाते हैं या टू क्लीन जिसको बोलते हैं, ठीक है, in Hindi. Which the symbolize the act of the embracing trees to protect them for a being, मतलब नहीं ट्री को गले लगाते हुए आप देखते होगे, जैसे कोई लोग गले लगा रहे ट्री को, बोलते हैं कि ट्री हमारा सब बेस्ट फ्रेंड है, तो इसी को बोलते हैं चिपको मूवमेंट का यहाँ पे शुरुआत किया गया था, इसी से चिपको नाम निकला था basically. Chipko movement emerge in the response in the whisper deforestation. ये क्यों निकाला गया? तो हमारे देश में बहुत तेज़ी से क्या हो रहा था, डिफॉरेस्टेशन हो रहा था, बेसिकली पेड़ों काटा जा रहा था, फॉरेस्ट डिग्रेशन हो रहा था, ठीक है ना, फॉरेस्ट खत्म हो रही थी, इन्वायरमेंटल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, कॉमर्शियल लॉजिंग हो रही थी, which threaten the livelihood survival of the local community, जिससे क्या होता है लोकल कम्युनिटी का ज़िंदगी पे ही आ पड़ा था, क्योंकि कुछ कम्युनिटी होती वो होते हैं जो कि जंगल से उनका रिलेशन होता है, तो उनको बहुत दिक्कत होने लगी थी। पर्टिकुलरली अगर बात करते हैं रूरल एरिया में, जहाँ पे women real real that foster for fuels, fodders and livelihood, जिन जो जंगल में जाकर लकड़ियाँ काट के लाते थे उनके ज़िंदगी में आफत हो गई थी। Okay, led by the environmental active activist जो वहाँ पे थे वो लोग इसको लीड कर रहे थे, सोशल रिफॉर्मर्स इसमें आगे आए थे और ग्रास रूट लीडर जो आए थे सच एज सुंदरलाल बहुगुणा हो गए, चा, चांदी प्रसाद भट्ट हो गए, गौरव देवी हो गई, गौरा देवी हो गई। The Chipko movement mobilise the villagers activist and environmentalist to engage in the act to non violent resistance, ठीक है ना, नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस लाया गया, जहाँ पे मतलब बोलते हैं ना प्रोटेस्ट किया गया बेसिकली शांतिप्रिय तरीके से, and direct action to protect forest and assert the rights over the natural resources. Okay, key feature क्या था? तो ट्री हगिंग प्रोटेस्ट, भाई ट्री को गले लगा के प्रोटेस्ट किया जा रहा था। यहाँ पे अफॉरेस्टेशन और रिफॉरेस्टेशन के बारे में बात हो रहा था कि नहीं हम हमें वापस से पेड़ लगाना होगा, ठीक है, प्रमोट किया जा रहा था बायो बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन को लेकर के और इन्हेंस किया जाता था इकोलॉजिकल रेसिलेंस को। सस्टेनेबल लिवलीहुड के बारे में बात हो रहा था, ये एम्फसाइज कर रहा था importance of sustainable forest management practices के बारे में, एग्रो फॉरेस्ट्री के बारे में बात की गई, community based natural resources management के बारे में बात की गई। आगे बात करते हैं इन्वायरमेंटल अवेयरनेस फैलाया गया था। चिपको मूवमेंट Chipko movement raise the awareness about the ecological significance of forest, the impact of deforestation के बारे में बोला गया, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के बारे में बात किया गया and the need of collective action हो, क्योंकि हम लोग को साथ में आके काम करना पड़ेगा, इसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा बातें हुई। पॉलिसी एडवोकेसी की बात करते हैं तो Chipko movement exert the pressure on the government, कहीं ना कहीं इसका प्रेशर गवर्नमेंट पे बना, ओके, और पॉलिसी मेकर्स पे बना, और टू इनैक्ट द स्ट्रॉन्गर, जिससे क्या हो सके कि स्ट्रॉन्ग इन्वायरमेंटल लॉस बनाया जा सके और रेगुलेशन बनाया गया, ठीक है ना। और policy to safeguard the forest, और एक ऐसी पॉलिसी भी बनाई गई जिससे क्या किया जा सके हम लोग फॉरेस्ट को बचा पाए और प्रोटेक्ट कर पाए इंडिजीनियस राइट्स को और प्रमोट कर पाए Sustainable development को, ठीक है। आगे बात करते हैं, ये कुछ नहीं छोटी सी उसके बारे में तो लिखी गई है, आप पढ़ लेना, नोट्स आपको ऑब्वियस सी बात है मैं दे रहा हूँ। अब देखो दूसरा आपका जो एग्जाम्पल है Sustainable development का, आ, दूसरा है बीज बचाओ आंदोलन। ध्यान देना, बीज बचाओ आंदोलन, ध्यान देना क्या है, बीज बचाओ आंदोलन और seed saving movement is the grey is a grass root movement in India focused on preserving the traditional seed varieties. जो हमारे देश का जो ट्रेडिशनल सीड वेराइटीज़ है इसको बचाने के लिए किया गया था। इसका प्रमोटिंग ऑर्गेनिक, इसका मोटिव था कि प्रमोट करना ऑर्गेनिक फार्मिंग practices को और असिस्ट करना spread of generally modified crops led by the environmental activist and Vandana Shiva and other advoc- advocates. The movement emphasized the importance of seed sovereignty and biodiversity conservation and sustainable agriculture, protect farmer rights and ensure the food security. मतलब यहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया था, because in in organic farming मतलब अलग-अलग तरीके के बीज वगैरह इंडिया के बाहर से आते हैं, वो फटाफट से चीज़ों को उगाते हैं, लेकिन हमारे देश का जो एक ऑर्गेनिक फार्मिंग था ना, एक तरीका था, ट्रेडिशन था, उसको ख़राब किया जा रहा था, तो इसके रिगार्डिंग ये आंदोलन लाया गया था। तीसरा है आपका गंगा एक्शन प्लान। हमारे देश की पता है ना, हिमालयन रिवर में सबसे बड़ी ग-, एक काइंड ऑफ रिवर बोल सकते हो, जो सबसे ज़्यादा लोग इससे जुड़े हुए हैं, या इसी सी, इसी नदी के किनारे बोल सकते हो हमारे देश के पुराने एंशिएंट जो बड़े-बड़े शहर है वो यहाँ पे बसा करते थे, जैसे पाटलिपुत्र हो गया जो अभी के समय पा-, पटना है, कोलकाता है भी का पार्ट है, जैसे कि आप गंगा सागर जिसको बोलते हो, वाराणसी जो कि बोला जाता है कि विश्व का सबसे पुराने शहरों में से एक है। तो ये सब गंगा के किनारे ही बैठ-, बसे हुए शहर है, जो कि बोलते हैं ना बैंक्स ऑफ गंगा के हैं। ओके, तो गंगा एक हिमालयन रिवर है जो कि हमारे यहाँ से कहते हैं गंगा से चलती है, गंगोत्री से बेसिकली चलती है और जा कर के बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। बेसिकली उससे पहले वो ब्रह्मपुत्र नदी में मिलती है एंड फाइनली वो जाके बंगाल की खाड़ी में विलीन हो जाती है। ओके, तो गंगा को बचाना कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा ये पॉपुल-, अ, कहते हैं पॉल्यूटेड हो चुकी है गंगा नदी, तो कहीं ना कहीं इसको बचाने के लिए कुछ एक्शन प्लान लाया गया था, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखो Ganga action plan G A P जिसको बोलते हैं, इज अ कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम था जो कि लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इन 1985 में, एड्रेस किया जा सके जो कि पॉल्यूशन डिग्रेडेशन जो गंगा की हो रही है उसके लिए, ठीक है ना। Okay, the plan aim to improve the water quality, इसका प्लान था कि वाटर की जो क्वालिटी है उसको बढ़ाएंगे और सही करेंगे हम लोग और रिस्टोर करेंगे वहाँ की एक्वेटिक इकोसिस्टम को और इन इन्हेंस करेंगे सैनिटेशन एंड वेस्टेज को। और management infrastructure along with the Ganga basin through the pollution control के लिए बहुत सारे मेजर्स लिए जाएंगे। सीवेज ट्रीटमेंट प्लान बनाया जाएगा, पब्लिक अवेयरनेस फैलाया जाएगा। और बेटा याद रखना कि 2024 चल रहा है, ठीक है ना, स्थिति बहुत बुरी है, ऑनेस्टली वो बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा बुरी हो रखी है, ठीक है। मैं वारा-, वाराणसी का ही हूँ, ठीक है ना, मेरे घर से 2 किलोमीटर पे गंगा है, ओके, यकीन मानो बहुत बुरी स्थिति है। और ये बात कब है, 1985 में हो रही थी, इसलिए मैंने बोल दिया था स्टार्टिंग में ही कि ऑन पेपर वाली बात है, रियल लाइफ में प्रैक्टिकल है नहीं। हम्म? अभी कुछ दिन पहले प्लान आया था 2017-16 में नमामि गंगे करके, बहुत हंगामा हुआ, मतलब ये कर देंगे, ये सफाई कर देंगे, वो सफाई कर देंगे, शांति हो गया, अभी कुछ नहीं चल रहा है, ठीक है। तो <laughs> रियल लाइफ एग्जांपल मैंने बताया। आगे बात करते हैं रिलीजन सिद्धि के बारे में, ध्यान देना, अ मॉडल इंडियन विलेज के बारे में, एक मॉडल इंडियन विलेज था, इसके बारे में ध्यान देना। Religion Siddhi is a village located in the partner Parner Tukula in the Ahmednagar district in Maharashtra में पड़ता है ये, ठीक है ना, India. Renowned for its useful model of sustainable development, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर किस लिए हुआ, ये एक इन्होंने एक मॉडल बनाया जो कि Sustainable development में बहुत ज़्यादा काम आ रही थी, ठीक है ना, एंड कम्युनिटी लेड इनिशिएटिव्स, ठीक है ना। Regan Siddhi has transform from the drought prone and impoverished village into the self reliant environmentally conscious community. कहीं ना कहीं एक साधारण से गांव को ऐसे गांव में तब्दील कर दिया जो कि Environment को लेकर बहुत ही ज़्यादा कॉन्शियस हो गई अचानक से। Led by the social activist Anna Hazare, ठीक है ना, इस इनको लीड कौन कर रहा था, अन्ना हजारे जी इनको लीड कर रहे थे। ये बहुत ही पॉपुलर, अ, पर्सनालिटी है, ओके, इनके बारे में नेट पे आप पढ़ सकते हो। The village has implemented the wastage management, uh, project soil, ठीक है ना, वाटर, uh, वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोजेक्ट लगाया गया, सोशल कंजर्वेशन मेजर्स लगाया गया, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर practices यहाँ पे बनाई गई और डिसेंट्रलाइज किया गया गवर्नेंस सिस्टम को, जैसे इंप्रूव किया जा सके लिवलीहुड्स एंड एम्पावर किया जा सके वुमेन्स को और प्रमोट किया जा सके होलिस्टिक डेवलपमेंट को। क्या ये समझ में आया? आगे बात करते हैं साइलेंट वैली के बारे में, ओके, साइलेंट वैली के बारे में बात करते हैं। देखो साइलेंट वैली एक प्रिस्टाइन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है जो कि लोकेट कहाँ पे, नीलगिरी हिल्स ऑफ केरला में आती है, ठीक है ना। It gained the international attention in 1970 में, इसको बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय लोगों ने इसको मतलब, अ, अटेंशन दिया। When the plan to construct a hydro electric dam, जब यहाँ पे प्लान किया गया कि यहाँ पे एक मस्त सा हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक डैम, अ, डैम बनाया जाएगा जो कि थ्रेट कर रहा था यहाँ पे सेम्ब्रिज ऑफ वैली को और रिच बायोडाइवर्सिटी को ख़राब करने की कोशिश करता है। मतलब हाई, हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम बन के इलेक्ट्रिसिटी तो पैदा करता बट यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी थी, जो नेचर थी, वो तबाह हो जाती। The Silent Valley movement is spreaded by the environmentalist, scientist and conservationist supply campaign to halt the dam, मतलब इस प्रोजेक्ट को रोका जाए और प्रोटेक्ट किया जा सके valley from the development. Today the Silent Valley National Park is recognised as a biodiversity hotspot. कहीं ना कहीं वो फिर प्लान को रोका जाना पड़ा और आज के समय में देखोगे उस जगह का नाम साइलेंट वैली नेशनल पार्क रखा गया है। पार्क का मतलब नॉर्मल ये पार्क नहीं होता, बेसिकली जंगल है वो। और उनको रिकॉग्नाइज्ड किया गया उनके बायोडाइवर्सिटी, उनके बोलते हैं ना बायोडाइवर्सिटी के कारण उसको रिकॉग्नाइज किया गया है किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट माना गया है। और home, home to diverse flora and fauna, और अलग अलग तरह के जीव जंतुओं का वो घर है, और including the endangered species, okay, and lion, lion tailed macaque कहते हैं मैक्यूर्स एंड नाइजीरी लंगर लंगूर, ठीक है ना, नीलगिरी, नीलगिरी लंगूर और बहुत सारे शेर जो होते हैं, लायन होते हैं, उनका वो घर है। ओके, आगे बात करते हैं use of efficient and eco friendly technology के बारे में। ध्यान देना, हम लोग को वो टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट हो और इको फ्रेंडली हो। Okay, the use of the efficient and eco friendly technology is essential, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है for the mitigating the environmental impacts, reduce the resource consumption and promote करने Sustainable development के लिए, ठीक है ना। कुछ एफिशिएंट इको फ्रेंडली टेक्नोलॉजी इस तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी, जैसे सोलर पैनल वगैरह का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है ना, बायोमास जनरेशन का यूज़ करते हैं, फॉसिल फ्यूल को कम यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है ना, सी एन जी वगैरह का यूज़ करते हैं, ठीक है ना, इथेनॉल ऑयल ब्लेंडिंग करके हम लोग फॉसिल फ्यूल को पेट्रोल वगैरह का यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में आते हैं। एनर्जी एफिशिएंट अप्लायंसेस यूज़ कीजिए जो कि कम से कम पावर कंजम्पशन में ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रोडक्ट, प्रोडक्टिविटी जनरेट करके दे। ग्रीन बिल्डिंग डिज़ाइन कीजिए, ठीक है ना। ओके, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को यूज़ कीजिए, वाटर कंजर्वेशन टेक्निक्स को लाइए, वाटर रिडक्शन रिसाइकलिंग कीजिए, वाटर को कम से कम यूज़ कीजिए और रिसाइकल करके यूज़ कीजिए। Smart grids and energy storage लाइए, प्रिसीजन, कहते हैं प्रिसीजन ऑफ एग्रीकल्चर कीजिए, फॉरेस्ट मॉनिटरिंग और मैनेजमेंट पे ध्यान दीजिए। ओके, एंड दसवां आता है ग्रीन केमिस्ट्री और सस्टेनेबल मैन्युफैक्चरिंग को देखिए। आगे बात करते हैं सस्टेनेबल यूज ऑफ रिसोर्सेज, किसी रिसोर्स का सस्टेनेबल यूज कैसे आप कर सकते हो। ध्यान देना, sustainable use of resources refers to the responsible management. यहाँ पे बात की जाती है responsible मैनेजमेंट के बारे में और यूटिलाइजेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में in a manner that meet current need, जिससे क्या हो सके करंट नीड को मीट किया जा सके without the compromising the ability of future generation. जो आने वाले जनरेशन है उसके चीज़ों को मतलब दिक्कत ना हो, meet their own needs. And the main principle of sustainable resource क्या होता है, कंजर्वेशन। चीज़ों को बचा के रखो, जो आने वाला पीढ़ी है नहीं तो उसको वो देखने नहीं मिलेगा। ओके, जैसे डोडो एक पंछी हुआ करता था, अब वो विलुप्त हो चुका है, दुनिया में एक भी डोडो आपको नहीं मिलेगा। तो कहीं ना कहीं चीज़ों को प्रिजर्व नहीं करोगे तो आने वाली पीढ़ी को नहीं मिलेगा। तो इसीलिए हमें क्या करना होगा, हमें चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा कंजर्व करके यूज़ करके, मतलब संभल के चीज़ों को यूज़ करना पड़ेगा, उसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। आगे बात करते हैं इफिशियंसी। ध्यान देना, enhance the resources efficiency through the adoption of different technology. कई बार चीज़ों को अलग अलग टेक्नोलॉजी से यूज़ करोगे तो उसकी इफिशियंसी भी क्या होती है, बढ़ जाती है।
चीज़ों को रिन्यूअल करके यूज़ करो, ठीक है ना। Equally ensure the equitable access to resources benefit to present and future generation. इस तरीके से चीज़ों का यूज़ करो, जो चीज़ आज है उसको संभाल के यूज़ करो। जैसे हमारे पूर्वज चीज़ों को, पेड़ों को, पौधों को इस तरीके से उन्होंने इस्तेमाल किया कि आज भी वो अवेलेबल है जिससे हम लोग यूज़ कर पा रहे हैं। तो ये हमारी भी नैतिक जिम्मेदारी है कि हम लोग उस तरीके से यूज़ करें जिससे आने वाले जनरेशन को भी वो उसी अवस्था में मिल पाए। आगे बात करते हैं इंटीग्रेशन के बारे में, ध्यान देना। Integration environmentalist sorry environment social, social and economical consideration taken into, into decision making process, achieve the holistic sustainable resource management. Integrate करो चीज़ों को, ठीक है ना, ओके, जिससे हॉलिस्टिक और सस्टेनेबल रिसोर्स मैनेजमेंट हो पाए। एडेप्टेशन को ठीक करो, अडेप्ट हो, फ्लेक्सिबल वगैरह, risk through the flexible and adaptive management approach लिया जाना चाहिए। और स्टारवेटशिप क्या होता है, देखो, practising the responsible stewardship of the resource by individual, मतलब लोगों को जिम्मेदार होकर काम करना चाहिए हर एक इंसान को, कम्युनिटीज़ को, बिजनेस को, गवर्नमेंट को, जिससे हम लोग सेफगार्ड कर पाए नेशनल हेरिटेज, नेचुरल हेरिटेज को और प्रमोट कर पाए इंटर जनरेशनल इक्वालिटी को। ओके, अब देखो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर क्या होता है। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर फोकस करता है प्रोड्यूस करने में फूड, फाइबर एंड अदर चीज़ों को, ठीक है ना। अदर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हो जाते हैं in a manner that preserve the ecosystem health, जो क्या कर सके, इकोसिस्टम को बिना नुकसान किए ही बनाया जा सके। ये इन्हांस करता है सॉइल की फर्टिलिटी को, प्रमोट करता है बायोडाइवर्सिटी को और सपोर्ट करता है रूरल लिवलीहुड्स को, ठीक है ना। इसके कुछ सस्टेनेबल एग्रीकल्चर इंक्लूड कुछ प्रिंसिपल है बेसिकली, सॉइल को कंजर्व करो, वाटर की मैनेजमेंट करो, बायोडाइवर्सिटी कंजर्व करके रखो, नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट करो और क्लाइमेट रेसिलियंस करो, ठीक है। आगे बात करते हैं रिसोर्स, ये सब बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, हाँ, आपने पढ़ रखी है, छोटी छोटी चीज़ें साइंस वगैरह में भी बचपन से पढ़ते हैं, एनवायरमेंटल साइंस का ही पार्ट है, तो आप नोट्स को भी पढ़ोगे तो you can very much able to understand all the things, okay. आगे बात करते हैं अंडरस्ट-, सुटेबल यूज़ ऑफ वाटर के बारे में, ध्यान देना। Suitable use of water involve the managing water resources in efficiently, equitably and responsibly to meet the human needs, ठीक है ना। इस तरीके से यूज़ करो जिससे हर एक इंसान की ज़रूरत पूरी हो पाए, सपोर्ट कर पाए इकोसिस्टम को, वो मेंटेन कर पाए वाटर की क्वालिटी को, ठीक है ना। अब देखो सस्टेनेबल यूज़ ऑफ वाटर कैसे कर सकते हो, वाटर कंजर्व करके, इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करके, इंटीग्रेट वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट बना करके, ठीक है ना। पॉल्यूशन प्रिवेंशन एक्ट चीज़ों को करके जिससे पॉल्यूशन कम से कम हो पाए पानी की, और इक्विटेबल एक्सेस करके सबको इक्वली एक्सेसिबल चीज़ें वही है जो ऊपर अब पढ़ा है, ठीक है, कुछ नया नहीं है। अब देखो sustainable use of energy, energy efficient product use करो, रिन्यूएबल एनर्जी यूज़ करो, डिसेंट्रलाइज करो चीज़ों को, इलेक्ट्रिफिकेशन करो और एनर्जी एक्सेस करो, ठीक है ना। आगे बात करते हैं इन्वायरमेंटल वैल्यूज ऑफ एथिक्स के बारे में, समझो। Environmental, uh, environmental value of ethics it comprises the set of principle. इसमें कुछ सेट ऑफ प्रिंसिपल होते हैं जो बिलीव करते हैं, गाइड करते हैं इंडिविजुअल को, कम्युनिटी को, सोसाइटीज़ को to interaction with the natural world, जिससे आप क्या कर सके, नेचुरल वर्ल्ड से इंटरेक्ट कर पाए और प्रमोट कर पाए रिस्पॉन्सिबल और स्टारशिप ऑफ द Environment, ठीक है ना। This value emphasize the intrinsic words of the nature and interconnectedness of the all living being, all being moral imperative and protect the preserve and electric ecosystem present future generation. Example intrinsic value of nature, ध्यान देना, रिकॉग्नाइज करना इनहेरिट, इनहेरिटेंट Worth and dignity of all the living being and ecosystem irrespective of the instrument, uh, irrespective of the instrumental value of human and respecting their right to exist and flourish. मतलब केवल अपना ही नहीं सोचना है, सबको समझना है, सब जीव को हमारे मतलब दुनिया में रहने का हक है, उसके हिसाब से सबको इक्वल मान के हमें चीज़ों को करना पड़ेगा, ठीक है, कोई भी हो। आगे बात करते हैं इंटरकनेक्टनेस एंड इंटरडिपेंडेंस, ध्यान देना, acknowledging the interconnectedness and interdependence ecosystem. देखो हर एक जीव, हर एक जीव एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि ह्यूमन बीइंग ही सब कुछ करता है, लेकिन human being action on the environment, लेकिन ह्यूमन बीइंग का जो एक्शन है केवल Environment पर बुरा असर डाल रहा है, तो ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी की चीज़ों को सही करें। ओके, सस्टेनेबिलिटी एंड स्टूवर्डशिप क्या होता है समझो। Embarking the principles of the embarking the principle of the sustainability, responsible resource management and ecological stewardship to ensure the long term health and resilience. आप लॉन्ग टर्म हेल्थ और रेसिलेंस को इंश्योर करो, सही करो, और अर्थ नेचुरल सिस्टम को भी क्या करें हम लोग बचा पाएँ। आगे बात करते हैं respect to diversity and biodiversity, उसको रिस्पेक्ट करो, मतलब चीज़ों को ध्यान रखो, उसको छेड़छाड़ मत करो, उसको बर्बाद मत करो। प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल्स बहुत सारे आप ले सकते हो। जस्टिस एंड इक्वालिटी की वहाँ पे बात हो जाती है। इंटर, इंटर जनरेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, बोलते हैं ना कि पूर्वजों ने हमें जिस चीज़ को दिया उसी को हम लोग को प्रिजर्व करके रखना है, जिससे हम लोग आगे जनरेशन को ट्रांसफ़र कर सकें। आठवां था ethical consideration and decision making, ठीक है ना, inter integrating the ethical consideration values environmental ethics, ठीक है ना, इंटू डिसीजन मेकिंग। आपको Environment को ध्यान रखना होगा, जैसे Environment कुछ भी कर रहे हो भाई इतना ध्यान रखो, हमें Environment इस काम को करके अगर Environment को नुकसान पहुंचता है तो हमें वो काम नहीं करना है, ठीक है। हम इस तरीके से काम करेंगे जिससे हमारे Environment को नुकसान ना पहुंचे, या पहुंचे भी तो बहुत ही कम से कम पहुंचे, अगर वो बहुत ज़रूरी काम है तो ही करना, वरना मत कीजिए। रिस्टोर करें, रीजनरेट पे फोकस करें, कल्चरल और स्पिरिचुअल कनेक्शन को निकालें, ओके, मतलब इस्टेब्लिश करें। आगे आता है हमारा ये जो काफ़ी अच्छा एक्ट है 1986 में बनाया गया है बेसिकली, जिसका नाम है environmental Environment प्रोटेक्शन एक्ट, जिसे बेसिकली इंडियन गवर्नमेंट ने बनाया था, जिससे क्या किया जा सके, Environment को प्रोटेक्ट किया जा सके। समझो ये क्रूशियल पीस ऑफ लेजिस्लेशन था जो कि इनेक्ट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसमें एड्रेस किया गया है Environment से रिलेटेड चैलेंज को और सेफ गार्ड किया जा सके नेचुरल रिसोर्सेज को, ठीक है ना। इसका डेफिनेशन क्या है, Environment protection act 1986 is a comprehensive law design to provide for a protection and improvement of the employment in of the environment. It comprises various provision aimed at the preventing the controlling environmental pollution, conserving the natural resources और promoting the sustainable development. मतलब हम लोग क्या कर सके, नेचुरल Environment की पॉल्यूशन को भी रोक सके, कंट्रोल कर सके, कंजर्व कर सके हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज को और प्रमोट कर सके हम लोग Sustainable development को। थोड़ा बहुत मेरी जबान लड़खड़ा जा रही है, रीज़न बीइंग कि सुबह के चार बज रहे हैं, सब फोर ए एम राइट, और मैं लेक्चर शूट कर रहा हूँ, ठीक है। और इससे पहले मैंने चार लेक्चर और ली है, और शाम छः बजे से मैं कंटिन्यूसली पढ़ा भी रहा हूँ, मतलब समझ सकते हो स्थिति बहुत बुरी है। और जाहिर सी बात है ये लास्ट लेक्चर है, मैं पूरी तरीके से थक चुका हूँ, but still I am trying to give, uh, trying to give my best because आपके एग्जाम्स हैं और मुझे लेक्चर कैसे भी शूट करके आपको ढालना है सो डैट कि एक बच्चे के भी हेल्प हो पाती है तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा सफिशेंट होगा, राइट। तो प्लीज़ अपना फीडबैक छोटा सा शेयर कर दिया करो, फीडबैक तुम्हारी बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। और लेक्चर और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक वगैरह यार तुम खुद का देख लिया करो ना, घर का लोगों को क्या बोलना बार बार कर लिया करो। आगे बात करते हैं power of central government. Central government की क्या पावर होती है, तो देखो कुछ भी स्टैंडर्ड बना सकते हैं, ठीक है ना, जिससे हम लोग क्या कर सके, इन्वायरमेंटल को प्रोटेक्ट कर पाएँ। रेगुलेशन बनाने का, रेगुलेशन ऑफ इंडस्ट्री, इंडस्ट्री को रेगुलेट कर पाएँ भाई कि तुम देखो तुम गलत कर रहे हो, किसी भी Environment को आप, आप नुकसान नहीं पहुंचा सकते। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट कर सकते हो कि भाई Environment पे क्या इम्पैक्ट आ रही है, अगर गलत इम्पैक्ट आ रही है तो उसको कैसे रोका जाए, ओके। ऑथराइजेशन एंड मॉनिटरिंग, भाई सब समय समय पे देखा जाए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि Environment में कुछ गलत हो रहा है, फॉरेस्ट को हम लोग नुकसान पहुँचा रहे हैं, अगर ऐसा कर रहे हैं तो उसको मॉनिटर करके तुरंत वहीं रोका जाए। एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन मेजर्स लिया जाए समय के साथ साथ, और कोऑर्डिनेशन एंड कोऑपरेशन किया जाए वेरियस स्टेक होल्डर्स, जैसे बहुत सारे एन जी ओज हो गए, खुद के एजेंसीज हो गए, लोकल लोग हो गए, बहुत सारे इन्वायरमेंटलिस्ट हो जाते हैं इन लोगों के साथ। आगे बात करते हैं पेनल्टीज एंड इन्फोर्समेंट के बारे में। अगर कोई गलती करता है तो उसको फाइन लगाना, पेनल्टीज लगाना, ये सारे काम भी किए जाए बिना, क्योंकि बिना पेनल्टी के काम होता नहीं है, ये भारत है या फिर इंडिया के बाहर की भी वही स्थिति है। आगे बात करते हैं function of the central pollution control board. अब देखो एक, एक बोर्ड बनाया गया जिसका काम होता है केवल कि पॉल्यूशन से रिलेटेड काम, मतलब पॉल्यूशन को कैसे कंट्रोल किया जा सके इस पर फोकस करें। ध्यान देना, C P C B plays a pivotal role in the environmental governance in India. Its function are aimed at preventing and controlling the pollution. इसका फंक्शन क्या है? प्रिवेंट करना और कंट्रोल करना पॉल्यूशन को, एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है, और प्रमोट करना Sustainable development को, और सेफगार्ड करना पब्लिक की हेल्थ को और Environment को, ठीक है ना। फॉर्म इसका काम क्या होता है? वही formation of standard, environmental monitoring, regulation, oversight, सारे चीज़ वही वाले हैं, ठीक है ना। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट करना, फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना कि कैसे हम लोग और खुद को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, पब्लिक अवेयरनेस फैलाना, इंटरनेशनल कॉपरेशन लाना, ठीक है ना, और पॉलिसी एडवाइस और एडवाइजरी जारी करना, ठीक है ना। तो इसी के साथ हमारी चीज़ें हेडिंग्स है, बेसिक बेसिक चीज़ें पढ़ोगे खुद ही समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। आप कहीं से, मैं उम्मीद करता हूँ जब इस पढ़ रहे हो इस चीज़ को तो तुम कहीं से कहीं एक बार लेक्चर डिटेल पढ़ चुके हो, ठीक है ना। तो मैं उसी तरह के से तरीके से आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो लगभग एक घंटे का लेक्चर हुआ ही है, कोई बात नहीं, हम लोग का फाइनली चैप्टर कंप्लीट, चैप्टर के साथ साथ ही हम लोग का Class 10th का Commercial studies as a subject one shot revision जो है हम लोग का कंप्लीट होते हुए फाइनली इस सीरीज़ को हम लोगों ने एंड किया। चैप्टर वन से स्टार्ट करा था हम लोगों ने, Chapter 15 ये हमारा आखिरी है, यानी हम लोगों ने, आप पंद्रह दिन में इस लेक्चर को देख रहे होगे, बट एक्चुअली मैंने ये जो लेक्चर है मतलब चैप्टर ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, बेसिकली ये चार लेक्चर मैंने एक दिन में ही शूट किए हैं, जो आपको वेरियस टाइम में मिल रहा होगा। और बहुत ज़्यादा मैं अभी भी थक चुका हूँ, सुबह के लगभग टाइम तो हो गए काफ़ी ज़्यादा, चार तो बज रहा है, चार से ज़्यादा ही हो गया एक्चुअली। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। ये वीडियो रिवीजन पर्पज़ से है, कोई बच्चा ये कृपया ना सोचे कि सर केवल इतना पढ़ लेंगे तो हो जाएगा, नहीं, अभी आप उस स्टेज पे नहीं हो, क्लास टेंथ में हो, चीज़ों को डिटेल में पढ़ने की कोशिश किया करो, मेहनत से अभी मत बचा करो, मेहनत करो, ठीक है ना। अगर अभी नहीं करोगे तो फिर कब करोगे? आपके लाइफ में ले दे के तो जॉब तो करना नहीं है, घर में खाना बनाने का काम मम्मी या फिर मेड कर लेती है, काम करने का काम पापा और मम्मी करते हैं, ले दे के आपके पास पढ़ाई है, उसमें कम से कम ईमानदारी बरतो, जी जान लगा के पढ़ाई करो, ठीक है ना। ऐसा ना हो कि समय बीत जाए और नॉलेज ना रहे, because बिना नॉलेज के लोग घूम रहे हैं, जॉब नहीं मिलती, ना ही कोई बिजनेस कर पाते हैं, because knowledge is the success of key, sorry key of success, right. तो <laughs> आपको सॉरी उल्टा मैं बोल रहा हूँ, अभी मेरे को बहुत तेज़ थक गया हूँ ना, नींद भी आ रही है, तो थोड़ा संभाल लेना, राइट। तो यार लगे रहो, अच्छे से मेहनत करो, चीज़ों को समझो समझो। और क्लास टेंथ में अगर अप्रैल में देख रहे हो, अगर क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो तो तुम्हारे पास तो बहुत टाइम है यार, just take the regular batch ना, बहुत ही नॉमिनल प्राइस में मिल रहा है, just go and grab this offer और जा कर के अपनी पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, बहुत अच्छे तरीके से मन लगा के पढ़ाई करो, ठीक है। और क्लास इलेवन में अगर जाने वाले हो तो क्लास इलेवन की भी क्लासेस है, राइट। तो इतना चीज़ तो मैंने ऑफ़र कर दिया है। और किसी को लगता है कि सर ये पीडीएफ तो दे ही दे रहे हो, ठीक है, अगर मेरे को केवल पीडीएफ नहीं, ये हार्ड कॉपी में चाहिए तो कैसे मिलेगा? तो you can order it from our website as well, ठीक है। उसके लिए आपको ये कॉन्टैक्ट एस में जाके मैसेज कर देना, या फिर डिजिटल प्रोडक्ट में जाओगे ना तो अभी इस बुक की लिस्टिंग हुई नहीं है, हो जाएगी कुछ दिनों में। जैसे कि क्लास नाइन की देखो Commercial studies की बुक लिस्टेड है यहाँ पे, ठीक है ना, सिविक्स की समरी बुक लिस्टेड है, टेंथ की ICSE board की समरी बुक लिस्टेड है, नाइन्थ की देख लो सोशल स्टडीज़ की बुक लिस्टेड है, इलेवन ट्वेल्थ की देखो बिजनेस स्टडी बिजनेस मैनेजमेंट की बुक लिस्टेड है। वैसे ही देखोगे ना आपकी भी बुक लिस्ट हो चुकी होगी, तो यहाँ पे देख लेना। अदरवाइज यहाँ पे व्हाट्सएप पे क्लिक करोगे तो you can easily contact with the जो भी सपोर्ट टीम है वो आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। और रात को दो बजे मैसेज करके ये मत बोलना कि सर रिप्लाई नहीं है, जाहिर सी बात है वर्किंग आवर्स में, मतलब सुबह दस बजे से लेकर शाम को छः बजे के बीच में ही आपको रिप्लाई मिल जाया करेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और पंद्रह मार्च तक ऑफ़र है, तो प्लीज़ ग्रैब दिस ऑफर ऐसे as soon as possible. Science के लिए भी सेम है और नीट की बैच भी आ रही है, तो फिलहाल के लिए फ्री चल रहा है, इसमें तो इनरोल करके क्लासेस करवाओ जो भी दोस्त वगैरह हैं, या फिर आप ही खुद नीट करने वाले हो तो इसी में इनरोल होकर अभी फ्री क्लासेस करते रहो। उसके बाद जब नीट की एग्जाम शायद मई में होगी ना, पाँच में, उसके बाद एक नया एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा, मतलब क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी नीट के लिए, जो कि दो साल की बैच होगी, ड्रॉपर्स के लिए एक साल की बैच होगी, दोनों बैच अवेलेबल होगी, तो आप उसमें भी इनरोल करवा के अपनी पढ़ाई कर सकते हो। ठीक है, तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अब तो खैर इस सीरीज़ को ख़त्म कर रहे हैं हम लोग, तो नेक्स्ट वीडियो में तो जाहिर सी बात है किसी और चैप्टर में क्लास इलेवन में हम लोग मिलेंगे बेसिकली, ओके, या फिर रेगुलर क्लास में मिलेंगे तो वहाँ मिलना। अब तो इस वीडियो में नहीं मिल पाएंगे, सीरीज़ खत्म हो रहा है। तो all the best, thank you for your support. जो भी हो फीडबैक ज़रूर शेयर करना, बिकॉज बैच खत्म हो रही है तो मुझे आप लोग के फीडबैक की ज़रूरत है। और ये इस बात से जज मत करना सर कि रेगुलर बैच की तरह एकदम डिटेल नहीं पढ़ा रहे हो, ठीक है ना। रिवीजन है, रिवीजन ही रहने दो इसे, उसके ऊपर मत लेके जाओ। और थैंक यू, बस बाय बाय।